नमस्कार, आप सुन रहे हैं प्रफुल्ल पटेल के लिखी टीम ऑलवेज विन बुक प्रकरण दो। टीम की सफलता में ही हमारी सफलता है। किसी भी टीम में बीस प्रतिशत लोग अस्सी प्रतिशत परिणाम लाते हैं। यही बीस प्रतिशत लोग आपके लिए नवरत्न हैं। इन बीस प्रतिशत लोगों को ज्यादा से ज्यादा तालीम दीजिए ताकि वह प्रोफेशनल और पर्सनल जीवन में ज्यादा अच्छा परिणाम ला सकें। सफलता पाने का एक सीधा साधा फॉर्मूला है, आप सफल होने के लिए उन कामों को करने की आदत डालिए जिन्हें असफल लोग करना नहीं चाहते। टीम के सदस्यों में से एक लीडर बनाएं। लीडरशिप ही किसी भी समाज का, किसी भी व्यवसाय का, किसी भी संस्थान का विकास कर सकती है। तो आइए हम समझते हैं कि इसकी शुरुआत कब और कैसे हुई। मनुष्य वर्षों पहले एक आदि मानव की तरह जंगल में रहता था और वहां पर जंगल के नियम चलते थे। जो बलवान थे वह जिंदा रह पाते थे। जंगली जानवर सभी छोटे और कम ताकतवर जानवरों को मार डालते थे। मनुष्य भी सक्षम नहीं होने के कारण मनुष्य भी मारा जाता था। एक मनुष्य को एक बार विचार आया कि यह जंगली जानवर हम पर हमला करके हमें मार देते हैं, क्योंकि हम अकेले अकेले रहते हैं। तो इस मनुष्य ने सोचा कि क्यों ना हम साथ रहें और जंगली जानवरों का मुकाबला करके हम भी सभी सुरक्षित रह सकें। एक मनुष्य ने दूसरे को, दूसरे ने तीसरे को और तीसरे ने चौथे को बताया। तो सभी मनुष्यों को यह विचार बहुत ही पसंद आया और एक साथ संगठित होकर रहने लगे। एकता में ताकत होती है। उसी ताकत के कारण मनुष्य जंगली जानवरों से सुरक्षित रहने लगे। मानव इतिहास में लीडरशिप के साथ टीम ऑलवेज विन की शुरुआत सालों पहले हुई। अब हम सीखेंगे कि हम अपनी टीम में कौन से सदस्यों को कौन सा काम दें, क्योंकि हर सदस्य की एक जैसी काम करने की क्षमता नहीं होती और हर सदस्य के पास अपना एक प्लस पॉइंट होता है, क्योंकि मछली कभी पेड़ पे नहीं चढ़ सकती और पंछी कभी पानी में तैर नहीं सकते। वैसे एक लीडर को यह पता करना होता है कि मेरी टीम के किस सदस्य के पास कौन सी एक्सपर्टीज यानी विशेषता है। एक लीडर को अपनी लीडरशिप कैसे करनी है उसकी बात अब हम करेंगे। लीडरशिप एक कला है। बहुत से व्यक्तियों ने विभिन्न प्रकार की लीडरशिप की थियरी के बारे में बताया है। आमतौर पर अभी कॉरपोरेट्स और मैनेजमेंट में लीडरशिप को सिखाया जाता है, तो क्यों ना हम अपनी टीम को इस लीडरशिप के गौर सिखाएं, सब साथ मिलकर आगे बढ़ें। जिस व्यवसाय या संस्थान में नौकरी आप कर रहे हैं उसके हिसाब से लीडरशिप की थियरी अलग अलग हो सकती है। उदाहरण के तौर पर मीडिया, रमत जगत और राजनीति में त्वरित निर्णय लेने की आवश्यकता पड़ती है। जो पसंद हो उसे करें या तो जो करें उसे पसंद करें। टीम को सफल बनाने के लिए हर सदस्य का अपना योगदान होता है। लीडर का ये काम होता है कि किस सदस्य के पास कौन सी विशेषज्ञता है, उस प्रकार से हम काम उससे लें, वरना टीम का नाश होता है। यह बात एक कहानी के माध्यम से समझते हैं।
एक जंगल में जानवरों ने इकट्ठा होकर एक विद्यालय खोलने का निर्णय लिया। इस जंगल में कीड़े, मछली, गिलहरी, खरगोश इत्यादि रहते थे। उन्होंने एक टीम का गठन किया और कहा कि एक दूसरे को हम अपनी कुशलता के बारे में पढ़ा सकते हैं। इस प्रकार मछली तैरना सिखाती है, खरगोश दौड़ना सिखाता है, चिड़िया उड़ना सिखाती है, गिलहरी पेड़ पर चढ़ना सिखाती है, कीड़े बिल बनाना सिखाते हैं। इसलिए पाठ्यक्रम में हर कुशलता को जोड़ा गया और कहा गया कि यह पाठ्यक्रम सबको करना पड़ेगा। यहाँ तक तो ठीक था, पर जिसको विद्यालय जाने में रुचि नहीं थी वैसे जानवरों को विद्यालय बोर्ड का डायरेक्टर बनाया गया। अब विद्यालय शुरू हो गया तो दौड़ में खरगोश का पहला नंबर आया, पर वो ना तो ठीक से तैर सका और ना ही उड़ सका। मछली तैरने से पहले नंबर पर आई, बाकी सब में निष्फल रही। गिलहरी पेड़ पर चढ़ने में सफल रही, बाकी सब में निष्फल रही। विद्यालय के डायरेक्टर ने सबसे अधिक मार्क्स कीड़े को दिए, क्योंकि कीड़े ने सब काम में थोड़ा थोड़ा प्रदर्शन किया। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि लीडरशिप की कमी की वजह से सबको सब काम करने को बोला गया, बजाय अपने अपने कुशलता के काम के। बॉस और लीडर के बीच अंतर है कि बॉस कहेगा कि यह काम करके आओ, लीडर कहेगा कि चलो हम साथ में यह काम करते हैं। होमवर्क, आज अभी इस वक्त लिखें कि आपकी टीम में किस सदस्य में क्या विशेषताएं हैं।